नमस्कार, आप देख रहे हैं Business Today और मैं हूँ आशीष दुबे और मेरे साथ मौजूद है मिस्टर नवनीत। आपने इनको फ्रीलांसर में देखा ही होगा और एक ऐसी सीरीज जो बहुत लोगों की पसंदीदा बन चुकी है इस वक्त और बहुत लोग और भी बहुत सारे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स में आपको देखना चाहते हैं। सर, स्वागत है आपका business today.
Thank you so much, thank you very much.
तो नवनीत, एक आर्टिस्ट जो होता है उसके अंदर वो सारे जुनून होते हैं जो एक एक्टर में तो होना चाहिए, लेकिन जब आप अपनी स्ट्रीम से हटकर बिजनेस में आते हैं तो ये कैसा फील करता है आपको, कि कैसा फील होता है कि यार एक पूरी जर्नी अचानक से चेंज हो जाएगी कमिंग इनटू बिजनेस?
Sure. <clears throat> कुछ चीजें ऐसी होती है जो आई थिंक आपको कोई सिखा नहीं सकता। बेसिकली जैसे आपकी, आपने आर्टिस्ट की बात की तो आप एक, uh, एक जर्नी पे जाते हैं, फिर आप उसको सेल करना भी आना चाहिए। It's a business mentality. तो वो चीज़ मेरे में स्टार्टिंग से थी और पता नहीं कभी, अ, मतलब कैसे वो चीज़ें डेवलप हुई थी, शायद फादर साहब को देख के हुआ हो, क्योंकि वो टीचर हैं। एट द सेम टाइम उन्होंने बचपन में कुछ गाँव वालों के लिए करने की कोशिश भी की थी। तो मैं रिसेंटली बैठ के सोच रहा था कि ये चीज़ें मेरे अंदर कैसे आई, तो शायद वो बचपन से मैं देखता आ रहा था, तो वैसे ही डेवलप हुई थी चीज़ें।
जी।
हाँ, मुझे शौक है एक्टिंग का, मैं करता हूँ बेहतर तरीके से। एट द सेम टाइम मैंने हमेशा उसको एक कला को सेल करना भी सीखा है।
तो आपको एज अ आर्टिस्ट बेचना भी आता था?
तभी आप, हाँ, मेरे ख्याल से एक अच्छा आर्टिस्ट जो होता है उसको एक कला को अपना सेल करना भी आना चाहिए, ताकि वो उस चीज को उसमें प्रोग्रेस ला सके चीजों में। तो मेरे हमेशा से मतलब मैं कुछ अ, अलग तरीके से जैसे एजेंसीज ओपन की थी, उसके बाद भी मैंने बहुत सारी चीजें अ, इस टाइम पीरियड पे जो मेरा मॉडलिंग एक्टिंग का टाइम था, काफी चीजें मैंने ट्राई की थी। उसके बाद फिर मैं इस चीज पे, ऐप पे आया था।
जर्नी आपकी चल रही थी, इसके बीच में अब स्टारनेक्स आ चुका है। स्टारनेक्स के बारे में बताइए, ये कैसे टर्निंग पॉइंट बनने वाला है आपकी लाइफ में?
<laughs> श्योर। इतने साल काम करने के बाद इंडस्ट्री में मुझे लगा कि बहुत सारी लूप होल्स हैं इंडस्ट्री में, और जो एक बहुत एक एक्टर के लिए, एक मॉडल के लिए बहुत ही you know important time होता है एक किसी भी इंसान का कि 20 से लेके 30 साल या 35 साल की उम्र के बीच में, उसी टाइम पर वो अपना सब कुछ डाल के बैठते हैं। और उसके बाद बहुत सारे मैंने फेलियर भी देखे हैं लोगों के अंदर, तो मैंने देखा कि यार लूप होल्स क्या क्या है। लोग बॉम्बे आते हैं एक्टर बनने के लिए, अपनी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए, उसके बाद उनको ऑडिशंस नहीं मिल पाते। इवन ये जो आइडिया भी आया था एक चाबी वाले से आया था। मैं एक जूस की रेडी पे फ्रेश जूस पी रहा था, तो वहां पर एक बंदा आया तो बोला कि अ, भाई ये आप करते क्या? मैं यार मैं एक्टर हूँ ऐसे ऐसे। आ, तो बोलता है कि मुझे भी यार बता दो कहाँ ऑडिशंस होते हैं। तो मुझे लगा यार एक बंदा अंधेरी में बैठ के उसको ऑडिशंस के बारे में नहीं पता, जिसके आसपास सब कुछ हो रहा है। तो मुझे लगा एक डिजिटल प्लेटफॉर्म होना चाहिए। उससे पहले मेरी एजेंसी थी, ऑफलाइन एजेंसी भी थी मेरी, एज अ मॉडल्स को हैंडल करने के लिए।
जी।
तो उसके बाद ये स्टार नेक्स्ट बीच में आया कि मैं उस पर काम करना स्टार्ट हुआ ऑलमोस्ट दो साल पहले।
तो बेसिकली स्टारनेक्स का मकसद क्या है? स्टारनेक्स, ओके।
लोगों को कनेक्ट करना, बेसिकली एक प्लेटफॉर्म ऐसा जहां पर आपको हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क करके ही चीजें पा सकते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे ज्यादा डिफिकल्ट पार्ट होता है हमारी इंडस्ट्री में ऑडिशन तक जाना या पहुँचना या पता चलना कि कहाँ पर क्या हो रहा है। स्टारनेक्स ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर पूरे इंडिया के, पैन इंडिया के ऑडिशंस आपको वहीं पर मिल जाएँगे और मिनटों में आप वो ऑडिशंस क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो और वहीं से आप कास्टिंग डायरेक्टर तक आप रीच कर सकते हो। It's just very simple, even for the casting director as well, क्योंकि it's very hard to find a right casting और आपको महीनों महीनों लग जाते हैं, बहुत पैसे लगते हैं, ट्रैवल करना पड़ता है। तो वो सब का जो मकसद है वो स्टारनेक्स पूरा कर रहा है बेसिकली।
सो, आपने इसको कैसे पार्टनर किया है? कहीं किसी इंस्टीट्यूशन से या किसी कंपनी के साथ कोई टाई अप है आपका, या कैसे इसको, ये एप्लीकेशन आम जनता को कैसे समझाएँगे आप कि एग्जैक्टली आप कहाँ से डाटा दे रहे हैं, कैसे डाटा मिल रहा है उनको?
It's a open it's an open app.
Okay.
कोई भी इस पे आएगा, अपनी प्रोफाइल क्रिएट करेगा। कुछ सर्टन गाइडलाइंस है कि आपको उतनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी पड़ती है।
जी।
आपका क्राइटेरिया जो भी होगा उसमें जो भी ऑडिशन अप्लाई या आ, आ, किसी भी कास्टिंग डायरेक्टर ने डाला होगा तो वो आपसे कनेक्ट करेगा, आपकी प्रोफाइल में वही कस्टमाइज ऑडिशंस दिखेंगे पूरे पैन इंडिया से। आपको सिंपली उस पर जाकर क्लिक करना है। तो ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड होने वाला है, पर इनिशियली हम प्रीमियम मॉडल के साथ इसको लॉन्च कर रहे हैं और बहुत ही मिनिमम रख रहे हैं चीजों को ताकि मास पब्लिक तक हम लेके जाएँ। हमारा मुद्दा यही था कि क्वालिटी वाइज अच्छे ऑडिशंस रियल पर्सन्स के साथ, क्योंकि फेक भी चीजें चलती हैं यहाँ पर, केवाईसी का सिस्टम भी बहुत स्ट्रॉन्ग है।
मैं खुद ही इस ऐप को एक बार खोल के अपने लिए सर्च करूँगा ना Modelling के लिए।
प्लीज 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 देखना इसको।
सो, सबसे बड़ा चैलेंज क्या था आपके लिए इस एप्लीकेशन को सोचने से लेकर और अब इंस्टॉल लॉन्च करने तक के सफर में?
तो अ, देखो, मेरा मीडियम नहीं था टेक, मैंने कभी पढ़ा नहीं था, मुझे नहीं पता एक एप्लीकेशन बनती कैसे है, कौन कौन लोग इन्वॉल्व होते हैं। जब मैंने सोचा था सिर्फ एक आइडिया था और मेरी तब फ्रीलांसर की शूट स्टार्ट होने ही वाली थी, तो मैं यार इसको डेवलप कैसे करेंगे मुझे नहीं पता। तो बात कर करके लोगों से मिलके डिजाइनर पकड़े, फिर एजेंसीज पकड़ी, उनसे काम करना स्टार्ट किया। फिर बहुत सारे प्रोजेक्ट बीच में तीन चार बार मैंने स्क्रैप भी किया पूरा प्रोजेक्ट, फिर से जीरो से स्टार्ट किया। तो वो जो पूरा प्रोसेस था ना, जब आपको पता नहीं होता कि यार करते कैसे हैं, होता कैसे, कब होगा, क्या क्या चीजें होती हैं, मुझे जीरो से पता, सिर्फ मुझे पता है कि यार ये मेरा विजन है, इसको मुझे सामने पोर्ट्रे करना है, और जो मैं सामने अपनी आँखों के सामने देख रहा हूँ वो मेरा पेपर पे ले आओ, that's it. धीरे धीरे करके लोग मिलते गए और यहाँ तक पहुँच गए हम।
तो इस एप्लीकेशन को लेकर लोग ये भी सवाल करेंगे कि आने वाले समय में आप इसमें एज अ सब्सक्रिप्शन मॉडल रखेंगे या इन ऐप परचेज रखेंगे, या इसका क्या रेवेन्यू पार्ट रहेगा आपका?
सी इसमें कई सारे मीडियम है, जैसे आपकी मास्टर क्लासेस भी होने वाली है, ऑडिशंस भी होंगे, then influencer का पार्ट भी होना है, मल्टीपल चीजें फ्यूचर में आने वाली हैं। तो इसका सब्सक्रिप्शन बहुत ही मिनिमम होगा। जैसे फॉर एग्जांपल आप एक बार कहीं ऑडिशन के लिए जाते हो, सौ डेढ़ सौ रुपये आप ऑटो में भी खर्च कर सकते हो, या महीने में आप देख लो कितना खर्चा होता है आपका एक ऑडिशन तक जाने के लिए। आपके पूरे पैन इंडिया के ऑडिशंस वही एक बहुत ही मिनिमम एक होगा दो सौ ढाई सौ से लेके थ्री हंड्रेड थ्री फिफ्टी तक का एक सब्सक्रिप्शन होगा, जिसपे आप इजीली पूरे पैन इंडिया के ऑडिशन अप्लाई कर सकते हो। At the same time master classes जिनकी हम बात कर रहे हैं, जो टीचर्स टॉप के टीचर्स हैं, हम लैंग्वेज बैरियर को खत्म कर रहे हैं बेसिकली। कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है आज के दिन पे जो लैंग्वेज पे बैरियर पे काम कर रहा हो। हमारे इंडिया में इतनी लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश हर कोई नहीं समझ सकता, तो हम हर लैंग्वेज में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मास्टर क्लासेस बना रहे हैं और उनकी जैसे for example lakhs and lakhs charge करते हैं आज के दिन पे अच्छे टीचर्स, उन्हीं की एजुकेशन टू थ्री थाउजेंड में हम मासेज में प्रोवाइड कर देंगे। देन सेकंड सेगमेंट होगा जिसमें होगा सिक्स नाइनटी नाइन से स्टार्ट हो जाएंगी आपकी एक्टिंग से लेकर कोई भी क्लासेस आप करना चाहते हैं।
Navneet, seem so interesting. मुझे लगता है ये एप्लीकेशन बहुत गजब होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं चलता। वैसे लोगों को तो यही नहीं पता होता कि उनके अंदर का कैलिबर क्या है, वो लाइफ में क्या बेहतर कर सकते हैं, लेकिन जिन लोगों को पता है उन लोगों को सही रास्ते नहीं मिलते। मुझे लगता है ये एप्लीकेशन मदद करेगा उन तक पहुंचने में, उन जनता तक पहुंचने में जो सच में लाइफ में एक्टिंग करना चाहते हैं या मॉडलिंग करना चाहते हैं, रास्ता दिखाएगा। लेकिन एक एप्लीकेशन को लॉन्च करने में आखिर खर्चा कितना लगता है, आम आदमी ये भी जानना चाहता है कि जेब से कितना जा रहा है आपके, कि यू आर जस्ट, क्योंकि स्टार्टिंग में मुझे लगता है investment will be huge, I believe.
<laughs> Yes, और वो होती रहती है। टेक का ऐसा बिजनेस होता है, लाइबिलिटी आपकी ऐड होती है, कम नहीं होती कभी। तो इनिशियली जो मैंने फिगर लिया था, फॉर एग्जांपल मुझे लगा था कि एक simple MVP minimal viable product तक हम एटलीस्ट सम टेन लाख के आसपास हम कवर कर लेंगे और उसके बाद जितने फीचर्स होंगे हम एक्सटेंड करते जाएंगे, और वो बढ़ता ही जाता है हमेशा। जो एक्सपेक्टेशन है उसका थ्री टाइम्स अभी तक ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ और अभी तक जाता ही जा रहा है, हर महीने की लाइबिलिटी बढ़ती जा रही है। तो इसमें कुछ एग्जैक्ट फिगर नहीं होती है, बट हाँ बेसिक आप मान सकते हो कि एमवीपी या कम फीचर्स के साथ करना तो टेन फिफ्टीन के आसपास आपका खर्चा आता है, देन आपके बढ़ती रहती है वो चीजें जितने आप प्रोडक्ट उसमें ऐड करेंगे या फीचर्स ऐड करेंगे। हम्म।
Wish you all the best for this application Navneet, and, uh, मुझे पता है कि एक ऐसी शुरुआत आप करने जा रहे हो जो बहुत यंगस्टर्स को हेल्प करेगा अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए। Other than, other than this application, आप इस वक्त अपकमिंग प्रोजेक्ट्स एंटरटेनमेंट में क्या लेकर आ रहे हैं?
absolutely. सो मेरे तीन प्रोजेक्ट आ रहे हैं अभी। तो दो फीचर फिल्में हैं, एक कंप्लीट हो चुकी है, एक संजय दत्त के साथ में है, अ, मेरे ख्याल से जून जुलाई के आसपास आ जाएगी, जल्दी आएगी। देन दो फिल्में हैं, एक जियो सिनेमा के लिए है, एक थिएट्रिकल रिलीज है, लीड कर रहा हूँ दोनों में।
क्या बात है। और आई होप सो कि उन तीनों का इंटरव्यू मैं आपके साथ एक दिन लाइव सामने बैठकर कर रहा हूँ, और क्योंकि मुझे आपसे सामने बैठकर और मजा आएगा इंटरव्यू करने में, हालांकि अभी दूरी बहुत ज्यादा है।
तो <laughs> डेफिनेटली।
खैर Navneet, thank you so much to come on Business Today, और, uh, I wish you all the best for your applications, and I hope so कि ऐसे ही लोग और भी बहुत सारी चीजों के लिए यंगस्टर्स की हेल्प करें, क्योंकि ये जितना ज्यादा एक एप्लीकेशन लॉन्च है उससे ज्यादा एक हेल्प आई बिलीव।
Right,
क्योंकि मुझे आज भी जब when I was I wanted to come, uh, become an actor, मैंने सोचा था कि मुझे एक्टर बनना है, तो मुझे यही नहीं पता था कि रास्ते क्या है, ऑडिशंस कहाँ चल रहे हैं, शिमला प्रोडक्शन हाउस में चलता था या कहाँ चलता था।
absolutely. Right, right.
तो this will be a good medium to know. Thank you so much for this application.
Hmm. Thank you very much.
Thank you Navneet, thank you so much.
वीडियो पसंद आया तो हमें लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।